Hi guys, I am Muhammad Hannan, your one and only domaining mentor. Welcome to tldspro.
आज domain Investing सीरीज़ का टेंथ लेक्चर है और आज के लेक्चर के अंदर हम देखेंगे how to sell domain names. Domain names को आपने सेल किस तरह से करना है। अभी तक हमने जितने भी लेक्चर्स पढ़े हैं उसके अंदर हमने देखा है कि domain names को बाय किस तरह करना है। हमने देख लिया कि domain names को हैंड रजिस्टर किस तरह करना है, एक्सपायर Domains होती हैं उनको किस तरह एक्वायर करना है। उसके बाद हमने देखा कि ड्रॉप कैश डोमेन क्या होती है और डोमेन को बैक ऑर्डर किस तरह किया जाता है। तो हमारा डोमेन बाइंग का जो प्रोसेस है, डोमेनिंग का हाफ डोमेनिंग है, वो हमने सीख लिया है। आज हम डोमेनिंग के अंदर एक इंपॉर्टेंट चीज़ सीखेंगे, वो है how to sell domain names. तो जब हम डोमेन सेलिंग की बात करते हैं तो हमारे पास टू टाइप्स की domain sales होती हैं। पहली हमारे पास होती है इनबाउंड डोमेन सेल और सेकंड होती है आउटबाउंड। इन दोनों सेल्स में फ़र्क क्या होता है? तो पहला जो हमारे पास इनबाउंड डोमेन सेल होती है, इसके अंदर क्या होता है कि डिफरेंट मार्केट प्लेसेस बनी होती हैं हमारे पास Domains की। हम वहाँ पर जाके अपना डोमेन नेम लिस्ट कर देते हैं और उसके बाद जो हमारा कस्टमर होता है, क्लाइंट होता है, वो खुद हमें अप्रोच करता है, हमें कहता है कि I am interested in your domain और थोड़ा सा प्राइस के ऊपर निगोशिएट करता है और उसके बाद डोमेन सेल क्लोज हो जाती है। तो ये जो प्रोसेस होता है इसको हम डोमेन सेल इनबाउंड सेल कहते हैं। उसके बाद हम बात कर लेते हैं आउटबाउंड डोमेन सेल की। तो आउटबाउंड डोमेन सेल वही होती है जिसके अंदर हम खुद जाकर कस्टमर का डोर नॉक करते हैं, आपका ये बिज़नेस है और हमारे पास इससे रेलिवेंट ये Domains है, अगर आप इसमें इंटरेस्टेड हैं तो हमें बताएं, हम आपको ये डोमेन नेम प्रोवाइड कर सकते हैं। तो ये डिफरेंस होता है इनबाउंड और आउटबाउंड डोमेन सेल में। तो जो इनबाउंड डोमेन सेल है उसमें तो जस्ट हमने मार्केट प्लेसेस के ऊपर डोमेन लिस्ट करनी होती है और हमारा काम पूरा हो जाता है। बट आउटबाउंड डोमेन सेल के अंदर एक बहुत लेंथी प्रोसेस होता है और काफ़ी मेहनत रिक्वायर्ड होती है। बट मेरा आउटबाउंड डोमेन सेल्स के साथ काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस है और इसलिए मैं इसके ऊपर अलग से एक वीडियो बनाऊंगा डिटेल में। आज के लेक्चर के अंदर हम सिर्फ और सिर्फ इनबाउंड डोमेन सेल्स को देखेंगे। तो चलिए, हमारे पास जो पहले डोमेन आफ्टर मार्केट्स हैं, जो टॉप एट आफ्टर मार्केट्स मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ, ये कोई भी वर्ल्ड रैंकिंग के ऊपर नहीं है, ये मेरे अपने एक्सपीरियंस की बेस पे हैं, जिन एट प्लेटफॉर्म्स के साथ मेरा सेलिंग का एक्सपीरियंस अच्छा रहा है। तो हमारे पास जो पहला प्लेटफॉर्म है ऑफकोर्स आफ्टरनिक है, इसने मुझे बहुत ज़्यादा सेल्स दिए हैं। उसके बाद स्पॉट हेल्प है, ये ब्रांडिंग के अंदर आ जाता है, अगर आपके पास ब्रांडेबल domain names है तो ये प्लेटफॉर्म बहुत अच्छा है। उसके बाद Sedo dot com of course one of the best platform, I highly recommend. उसके बाद dan.com है, ब्रांड बकेट है, ये भी ब्रांडेबल domain names के लिए बहुत अच्छा है। उसके बाद सेव डॉट कॉम है, स्नैप नेम्स डॉट कॉम है, इसके बारे में मैंने थोड़ा सा आप लोगों को बताया भी है पहले। उसके बाद हमारे पास गो डैडी की ऑप्शंस आ जाती हैं या गो डैडी की प्रीमियम लिस्टिंग आ जाती है। तो चलिए आज मैं आप लोगों को सिर्फ और सिर्फ dan.com के ऊपर लिस्टिंग करना बताऊंगा। उसकी रीज़न क्या है, उसकी रीज़न भी मैं आप लोगों के साथ शेयर कर देता हूँ कि dan.com के ऊपर सिंगल सिर्फ और सिर्फ dan.com के ऊपर लिस्ट करने से आप लोगों की आफ्टरनिक के ऊपर भी लिस्टिंग हो जाती है। वहीं से ये एक ऑप्शन होता है, आप उसको इनेबल करते हैं तो वो आफ्टरनिक के ऊपर भी लिस्ट हो जाती है आपकी डोमेन। और उसके बाद आफ्टरनिक के ऊपर लिस्ट होने से आपकी डोमेन 18 जो मेजर डोमेन सेलिंग प्लेटफॉर्म्स हैं उनके ऊपर ऑटोमेटिकली लिस्ट हो जाती है। ये जिस तरह मैं आप लोगों को दिखाऊं, ये जो आफ्टरनिक के पार्टनर हैं, ये गोडैडी है, नेटवर्क सोल्यूशन एक बहुत बड़ा डोमेनिंग का नेटवर्क है। उसके बाद रजिस्टर डॉट कॉम है, ई नॉम है, ये भी बहुत बड़ा डोमेन प्लेटफॉर्म है। नेम चीप आप सबको पता होगा, डायना डॉट बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है, नेम डॉट कॉम बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है। तो ये 18 मेजर प्लेटफॉर्म्स हैं जिसके साथ आफ्टरनिक की पार्टनरशिप है। तो जब आप dan.com के ऊपर अपना डोमेन नेम लिस्ट करते हो तो वो डोमेन जो है आफ्टरनिक के ऊपर भी लिस्ट हो जाती है और उसके बाद इन सब प्लेटफॉर्म्स के ऊपर आपको प्रीमियम लिस्टिंग की तरह शो होने लग पड़ती है। इसकी लाइव एग्जांपल मैं आप लोगों को बता देता हूँ। अब इस तरह मेरा एक, अ, डोमेन नेम है idea click dot O R G, ठीक है। अब हम यहाँ पर लिख कर देखते हैं idea click dot O R G. ये डोमेन नेम मैंने सिर्फ और सिर्फ dan.com के ऊपर लिस्ट किया हुआ है, ठीक है, और किसी भी प्लेटफॉर्म के ऊपर लिस्ट नहीं किया। अब आप यहाँ पर idea click dot O R G हमने सर्च किया है, तो उसके बाद ये देखें, अब ये आपको दिखा रहा है कि idea click dot O R G premium listing है और इतनी इसकी प्राइस है, ठीक है। उसके बाद आप गोडैडी के ऊपर आ जाएँ, यहाँ पर भी आप लोग सर्च करें idea click dot O R G, इसको एंटर कर दें। तो यहाँ पर भी अब आपको ऐसे ये देखें, इसने दिखा दिया जी idea click dot O R G premium domain है और ये उसकी प्राइस है, ठीक है। डायना डॉट के ऊपर आ जाएँ, यहाँ पर भी आप सर्च कर लें idea click dot O R G, enter कर दें, तो यहाँ पर भी आपको एज ए प्रीमियम लिस्टिंग दिखा देगा, ठीक है। ये देखिए idea click dot O R G is available, premium listing है और ये 3000 इसकी प्राइस है। तो ये देखिए अब यहाँ पर क्या होता है कि ये मेरी डोमेन है, मैंने इसको सिर्फ और सिर्फ dan.com के ऊपर लिस्ट किया हुआ है, बट dan.com से आफ्टरनिक के ऊपर लिस्टिंग एक्टिव हुई और आफ्टरनिक की लिस्टिंग एक्टिव और आफ्टरनिक की लिस्टिंग एक्टिव होने की वजह से आफ्टरनिक के जितने भी ये पार्टनर प्लेटफॉर्म्स हैं, 18 मेजर प्लेटफॉर्म्स हैं, तो इनके ऊपर हमारी ऑटोमेटिक लिस्टिंग हो जाती है। उसके बाद भी अगर आप लोगों को, कुछ लोगों को प्रॉब्लम आती है कि बाकी प्लेटफॉर्म्स के ऊपर लाइक सीडो है, सेफ डॉट कॉम है, इनके ऊपर किस तरह लिस्ट करना है, तो उसके ऊपर मैं अलग से एक प्ले लिस्ट बना दूंगा, अ, how to list domain names के नाम से। उसके ऊपर हम उस, अ, उस प्लेलिस्ट के अंदर हम एक एक प्लेटफॉर्म को एक्सप्लोर कर लेंगे डिटेल से। But as a domaining course ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, क्योंकि बहुत सारे लोग होते हैं जिन्हें ऑलरेडी लिस्ट करना आता होता है, क्योंकि बहुत बड़ा बात नहीं क्योंकि बहुत बड़ी बात नहीं होती, जस्ट आपने एक साइन अप करना है और डोमेन को लिस्ट कर देना है, डोमेन नेम एंटर करना है और डोमेन नेम लिस्ट हो जाती है। बट फिर भी मैं आप लोगों के साथ dan.com के ऊपर लिस्ट किस तरह करना है वो मैं आप लोगों को आज सिखा दूंगा और उससे आपका काफ़ी हद तक काम हो जाएगा, क्योंकि 18 मेजर प्लेटफॉर्म्स हैं जिनके ऊपर आपकी डोमेन ऐसे प्रीमियम लिस्ट हो जाएगी। तो चलिए हम अपने dan.com के ऊपर चलते हैं। आप लोगों ने सिंपल यहाँ पर dan.com टाइप कर लेना है। उसके बाद ये देखें ये हमारे पास रिज़ल्ट आ गया है। इसको आप यहाँ से प्लेटफॉर्म ओपन कर लें तो बहुत सिंपल है, यहाँ पर सिर्फ इसेंशियल ओनली कर लें। तो यहाँ पर आपने लॉगिन पर चले जाना है।
उसके बाद आपने यहाँ पर कहना है कि हमारे पास अकाउंट नहीं है, ये साइन अप आपको शो हो रहा होगा, आपने साइन अप पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आप अपनी इंफॉर्मेशन डाल दें, मैं जैसे डाल देता हूँ फर्स्ट नेम, लास्ट नेम। उसके बाद वो आपसे ईमेल एड्रेस मांगेगा। आप लोगों ने अपना बिल्कुल सही वाला ईमेल एड्रेस देना है, क्योंकि उसके ऊपर आपको एक ईमेल आएगी जिसके थ्रू आपका जो है अकाउंट वेरीफाई होगा। तो अपनी ईमेल आपने कॉपी पेस्ट करके यहाँ पर पेस्ट कर देनी है। स्ट्रॉन्ग पासवर्ड हम कहते हैं, चलो गूगल पासवर्ड यूज़ कर लेते हैं। एड्रेस आपसे पूछेगा, आप कोई भी एड्रेस लिख दें। उसके बाद पोस्ट कोड आप लिख दें अपना, जो भी एरिया का आपका पोस्ट कोड है, सिटी लिख दें। मैं वैसे ऐसे प्लेटफॉर्म्स को कभी भी अपना सही एड्रेस नहीं लिखता होता हूँ, तो आप लोग भी चाहें तो अपना जो है फेक एड्रेस लिख सकते हैं कोई भी। Do you represent a company, यहाँ पर आपने नो कर देना है। यहाँ पर ऑथेंटिकेशन कोड है B S J L M, जो भी आपका आ रहा हो आप वो लिख दें। आई एक्सेप्ट पे क्लिक कर दें और कंटिन्यू कर दें, और इतनी सी बात है, आपका जो है अकाउंट बन जाएगा। अब वो बता रहे हैं कि आप message with the confirmation link has been sent to your email address. तो आपकी ईमेल एड्रेस आपने ओपन कर लेनी है, आपको ये एक ईमेल आई होगी अपना कंफर्म करने की, आपने यहाँ पर कंफर्म करना है और ये आपका जो है अकाउंट सक्सेसफुली बन जाएगा। उसके बाद वो आप कह रहा है आपको यहाँ पर अपनी domain names डालनी जो आपको ऐड करनी है। ये आप चाहें तो अभी भी ऐड कर सकते हैं, या मैं कहता हूँ skip this step for now. मैं आपको डिटेल से उसके बाद सारा डैशबोर्ड एक्सप्लेन करता हूँ। तो ये देखें, ये हमारे पास dan.com का डैशबोर्ड आ गया। इसकी कुछ बेसिक चीज़ें हैं वो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर देता हूँ। यहाँ पर सबसे पहले हमारा डैशबोर्ड है, यहाँ पर हमारे पास आ रहा होता है Domains फॉर सेल। यहाँ पर वो डिजिट आ रहा होता है जितनी Domains टोटल हमने सेल पर लगाई हुई हैं करंटली। लाइक अगर ट्वेंटी हैं, फाइव हंड्रेड हैं, सिक्स हंड्रेड हैं, तो डोमेन की यहाँ पर नंबरिंग शो हो रही होती है। यहाँ पर ये एक बॉक्स होता है लीड्स दिस मंथ, यहाँ पर वो बताता है कि इस मंथ में आपको कितनी लीड आई है, मतलब Domains के ऊपर कितने लोगों ने इंटरेस्ट शो किया है, कितने मैसेजेस आप लोगों को रिसीव हुए हैं। उसके बाद आ जाता है कि इस मंथ में ट्रांजैक्शन कितनी हुई है, मतलब सिर्फ सिर्फ इस मंथ के अंदर आपने कितना रेवेन्यू जनरेट किया है। तो उसके बाद ये रेवेन्यू का टैब है, यहाँ पर टोटल रेवेन्यू आ जाता है जितना आपने टोटल अकाउंट बनाने से लेकर आज की डेट तक जितनी अर्निंग की है। उसके बाद आ जाता है कि इस मंथ में आपने कितनी अर्निंग की है, और उसके बाद आ जाता है टोटल रिकरिंग दिस मंथ। इसका मतलब ये होता है कि जब आप डोमेन नेम लीज़ पर दे देते हैं, लीज़ पर देने का मतलब है कि domain names आपसे कोई किस्तों पर ले लेता है, ठीक है, वो आपको पूरी प्राइस नहीं देता। तो उसमें फिर क्या होता है कि वो आपको हर मंथ आपको किस्त अदा करता है, तो उसका सारा रिकॉर्ड यहाँ बॉक्स में आ जाता है। उसके बाद आ जाता है कि मंथली व्यूज़ कितने आए हैं आपकी टोटल Domains के ऊपर, और उसके बाद जो है बस हमारे यहाँ पर इतना ही काम है। उसके बाद मैं बता देता हूँ आपको, आपने यहाँ पर माई Domains में आ जाना है, ठीक है।
माई Domains में आकर आप यहाँ पर ऐड, अ, डोमेन इंपोर्टर के अंदर जाके अपना डोमेन नेम इंपोर्ट कर सकते हैं। सबसे पहले अपने अपनी पे आउट सेटिंग्स कर लेनी है, ठीक है। पे आउट सेटिंग्स बेसिकली क्या होंगी कि जब आपकी डोमेन नेम सेल होता है तो आप लोगों को जो फंड्स हैं वो किस अकाउंट के अंदर मिलेंगे। तो यहाँ पर आप लोगों ने नीचे आ जाना है, ठीक है। यहाँ पर सिंपल बैंक ट्रांसफ़र है, मैं रिकमेंड करूँगा आप लोग पेयोनियर है तो वो यूज़ कर लें, वरना बैंक ट्रांसफ़र भी आप लोग यूज़ कर सकते हैं। इस पर आपने क्या करना है कि यहाँ से वो कह रहा है अपना आप एरिया सेलेक्ट कर लें। यूरोप में हमारा अकाउंट नहीं है, यूएसए में नहीं है, रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड आपने यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर अकाउंट होल्डर नेम है, यहाँ पर जिस भी अकाउंट से आपका बैंक अकाउंट है आप लोगों ने वो वाला नाम यहाँ पर लिख देना है, ठीक है। उसके बाद आप लोगों के यहाँ पर आता है बी आई सी या स्विफ्ट कोड। हर बैंक का एक बी आई सी होता है या स्विफ्ट कोड होता है, ये 8 डिजिट कोड होता है। तो ये आप लोग जब भी अपने, अ, बैंक अकाउंट जाएंगे तो उनसे आप पूछ सकते हैं कि हमारा स्विफ्ट कोड आप बता दें, हमारे बैंक का स्विफ्ट कोड क्या है। तो यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, आप ऑनलाइन भी सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा। जिस तरह आप ये देखेंगे मीज़ान बैंक लिमिटेड है, इसका स्विफ्ट कोड ये दिया हुआ है M E Z N P double K A L H R, ठीक है। तो ये इसका स्विफ्ट कोड है, ये कॉपी करके आप यहाँ पे पेस्ट कर दें। बैंक सिटी है वो लिख दें, लाहौर आ जाएगा। यहाँ पे बैंक का जो एड्रेस है, ब्रांच का जो एड्रेस है वो उनसे पूछ लें, आपको पता है तो आप खुद लिख दें। अपना आई बी एन नंबर यहाँ पर लिख दें, बैंक का नाम लिख दें जो भी है, जैसे मीज़ान बैंक लिमिटेड। उसके बाद जो बैंक का पोस्टल कोड है वो लिख के यहाँ पर आपने सेव कर देना है और आपकी जो इन्फॉर्मेशन है वो सेव हो जाएगी, ठीक है। कैप्चा वेरीफाई करेंगे, आपका पे आउट अकाउंट सेट हो जाएगा। It is as simple as that. इसके बाद आपकी जब भी डोमेन सेल होती है तो आप लोगों को डायरेक्ट जो फंड्स हैं वो इस अकाउंट के अंदर ट्रांसफ़र हो जाया करेंगे। जो प्लेटफॉर्म की फ़ी है वो कट होकर कुछ टैक्सेस वगैरह लगकर आप लोगों को अमाउंट मिल जाया करेगी। उसके बाद हमने यहाँ पर एक और इम्पोर्टेंट चीज़ करनी है, वो करनी है ऑनरशिप। ऑनरशिप के अंदर आप लोगों ने आ जाना है। अब यहाँ पर इंपॉर्टेंट चीज़ जो है ना वो ये है कि यहाँ पर पहले दिया हुआ है verification via dot hosting T L D. ये जो है ना नेमचिप के साथ काम नहीं करता और भी मेजर प्लेटफॉर्म्स के साथ काम नहीं करता। तो बेसिकली होता क्या है कि जब आप लोगों ने अपनी डोमेन नेम को लिस्ट करना है ना तो आप लोगों को उसकी ओनरशिप वेरीफाई करनी पड़ती है कि भाई वो डोमेन आपकी भी है। अब मेरे पास मैं कोई भी डोमेन है, अब जैसे N F Ts dot com है, मैं उठाकर यहाँ पर सेल के लिए लगा दूँ। अब इस तरह तो नहीं होगा ना, प्लेटफॉर्म ने वेरीफाई करना है कि भाई आप अपनी ही डोमेन सेल पर लगा रहे हो, तो उसके लिए ये वेरिफिकेशन प्रोसेस होता है। तो आप लोगों ने सिंपली यहाँ पर ना सेकंड वाले पे क्लिक कर लेना है, इसको यहाँ पर सेव कर लेना है और यहाँ पर आपको कैप्चा आ जाएगा, इसको फिल कर दें ए ओ जेड एच क्यू और उसके बाद जो है आपके अकाउंट की सेटिंग्स सेव हो जाएगी, ठीक है। हमारे पास आ गया dot H N T L D, आप लोगों ने यही वाला कर लेना है। उसके बाद आप लोगों ने क्या करना है कि इसको यहाँ से ना कॉपी कर लेना है, ठीक है। बल्कि इसको भी अभी कॉपी ना करें, सिंपल आप यहाँ पर सबसे पहले आप लोग जाएँ यहाँ पर अपने नेम चीप में, ठीक है। अच्छा, ये हमारे नेम चीप में ये हमारे पास डोमेन है, तो आप लोगों ने क्या करना है, सिंपली इसके यहाँ मैनेज में चले जाना है, ठीक है। डोमेन मैनेज के अंदर आप जाएंगे तो आप लोगों ने क्या करना है, सबसे पहले डोमेन के जो सर्वर्स हैं ना वो आप लोगों ने चेंज कर देने हैं dan.com के ऊपर, ठीक है। बहुत सिंपल है अपने डोमेन के सर्वर्स अपडेट करना, मैं आप लोगों को बता देता हूँ। आप यहाँ पर मैनेज के अंदर आएंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि नेम सर्वर्स लिखा हुआ है और यहाँ पर नेम चीप के बेसिक नेम सर्वर्स हैं। आप इस पर सिलेक्ट करें, यहाँ पे कस्टम DNS select कर लें, तो यहाँ पर आप dan.com के जो है नेम सर्वर्स ऐड कर लें, N S dot dan dot com, simple है। मैं ये डिस्क्रिप्शन में भी दे दूँगा, आप वहाँ से बेशक कॉपी पेस्ट कर लीजिएगा, N S two dan dot com. अच्छा, अब हमने नेम सर्वर्स को चेंज कर लिए हैं dan.com के ऊपर। अब हमने इसकी ओनरशिप वेरीफाई करनी है। उसके लिए आप लोगों ने क्या करना है कि आप ये dan.com में आए थे, यहाँ पर सेटिंग्स के अंदर ओनरशिप के अंदर आकर ये जो कोड था डॉट एच एन वाला, इसको आपने कॉपी कर लेना है, ठीक है। इसको कॉपी करके आप लोगों ने अपने यहाँ पे प्लस पे क्लिक करना है और एन एस थ्री के अंदर इसको पेस्ट कर देना है, ठीक है। उसके बाद आपने क्या करना है, यहाँ पे टिक आ रहा होगा, इसको सिलेक्ट करें और आपके जो नेम सर्वर्स हैं वो अपडेट हो जाएंगे। यूजली ये इफ़ेक्ट लेने में कोई 48 आवर्स लेते हैं, लेकिन कभी-कभी पहले भी हो जाता है। लेकिन जो है ना सक्सेसफुली आपके सर्वर्स अपडेट हो गए हैं। इनको क्रॉस चेक करने का एक तरीका होता है कि आप यहाँ पर हुइस में आ जाएँ, जो मैंने आप लोगों को पहले ही बताया हुआ प्लेटफॉर्म, उस पर क्लिक करें, उसे ओपन कर लें और जो आपका डोमेन नेम है इसको कॉपी कर लें। उसके बाद वो इसमें आकर इसको यहाँ पे पेस्ट करके एंटर कर दें। तो यहाँ पर वो आपको ये आपको दे रहा है कि इस डोमेन के ये नेम सर्वर्स हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमें वेरीफाई हो गया कि हमारे नेम सर्वर जो हैं वो नेम चिप से चेंज होकर dan.com और उसका वेरिफिकेशन कोड पर कन्वर्ट हो गया है। बट स्टिल ये जो है इफेक्ट लेने में थोड़ा टाइम लेते हैं। अच्छा, बट हमारा काम फ़िलहाल हो गया है, हमारी जो ओनरशिप है ना वो अब वेरीफाई हो जाएगी। हमने क्या करना है, यहाँ पे माई Domains के अंदर आना है, ठीक है। यहाँ पर हमने आ जाना है डोमेन इंपोर्टर के अंदर, ऐड एंड एडिट Domains के अंदर। यहाँ पर सिंपली आपने अपना डोमेन नेम कॉपी पेस्ट कर देना है और उसके बाद इंपोर्ट पे क्लिक कर देना है, ठीक है। तो ये जो है आपका डोमेन नेम इसमें एंटर हो गया, इतना सिंपल सी बात है। अब यहाँ पर आप लोग देखें, जब मैं आप लोगों को आफ्टर निक का बता रहा था तो यहाँ पर आप लोगों को शो होती है ये सारे जितने भी स्टैट्स होते हैं, ठीक है। जैसे वो बता रहा है कि ये डोमेन नेम है आपका, एक्सटेंशन इसकी डॉट कॉम है, बाय इट नाउ प्राइस हमने सेट नहीं की हुई, मिनिमम ऑफर कोई भी सिलेक्ट नहीं है, तो स्टेटस जो है नॉट लिस्टेड, ये क्या है, आफ्टर निक का स्टेटस है, ठीक है। अभी जो हमारी डोमेन है ये आफ्टर निक के ऊपर लिस्ट नहीं हुई हुई। क्यों नहीं हुई? क्योंकि आफ्टर निक के ऊपर लिस्ट करने के लिए ज़रूरी है कि आपकी डोमेन जो है उसकी एक बाय नाउ प्राइस हो, ठीक है।
अभी हमारे पास डोमेन है, हम इसकी प्राइस सेलेक्ट कर लेते हैं, फ़र्ज़ करें फिफ्टीन हंड्रेड डॉलर्स, ठीक है। हमने इसकी buy now, buy it now price select कर दी। उसके बाद ये चेंजेस अपडेट होगी। अब ये देखें लिस्टिंग का जो प्रोसेस था ये येलो हो गया, इसका मतलब इन प्रोसेस हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे देखेंगे स्टेटस प्रोसेसिंग में चला गया है, ठीक है। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि ये अब आफ्टरनिक के ऊपर लिस्ट हो जाएगी। उसके बाद जो है हम इस डोमेन के ऊपर क्लिक कर लेंगे। इसका जो एक पेज होता है वो आप लोगों ने सेट कर लेना है। यहाँ पे फॉर सेल बिल्कुल ठीक है, सारा कुछ ठीक है, रेंट पे हम नहीं दे रहे, लीज पे नहीं दे रहे, हमने सिर्फ इसको बाय नाउ पे रखना है और मेक एंड ऑफर, ये जस्ट राइट ऑप्शंस है। इन दोनों को आपने टिक मार्क रखना है। मिनिमम ऑफर भी एक होती है, वो हमने अब फ़र्ज़ करें हम फिफ्टीन हंड्रेड डॉलर्स की डोमेन नेम सेल कर रहे हैं तो एटलीस्ट जो हमारी मिनिमम ऑफर है ना वो वन थाउजेंड होनी चाहिए, इससे नीचे नहीं होनी चाहिए। ये क्लिक करके आपने सेव चेंजेस पे कर देना है। उसके बाद अब आ जाना है आप लोगों ने अपीयरेंस के ऊपर, ये काफ़ी मैटर करता है। तो यहाँ से जो इसका डिज़ाइन है वो बेशक आप डिफ़ॉल्ट ही रहने दें, लेकिन यहाँ पर आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर एक ऑप्शन होता है डिस्क्रिप्शन का। यहाँ पर आप लोगों ने जो है एक अच्छी सी डिस्क्रिप्शन लिखनी है कि जो इस डोमेन नेम को वैल्यूएबल क्यों बना रही है। तो मैंने आप लोगों को बताया था कि एक जो स्क्वाड हेल्प है उसका इनसाइट का जो लिंक है वो आप ओपन कर लें, उसके ऊपर आप अपना डोमेन नेम लिखें, ठीक है। यहाँ पे इसको एंटर कर दें, ये आप लोगों को आपकी स्टैट्स भी बता देगा और सारा कुछ। उसके बाद यहाँ पर जो है ए आई जनरेटेड डिस्क्रिप्शन आएगी बेसिकली, ठीक है। और ये देखेंगे इसने हमें ए आई जनरेटेड डिस्क्रिप्शन दे दी है, ठीक है। इसको आप यहाँ से कॉपी पेस्ट कर लें, आप खुद इससे बेहतर लिख सकते हैं तो वो आप खुद भी लिख लें। यहाँ पर आप इसको सेव कर दें, ठीक है। तो ये हमारा काम हो गया डन। यहाँ पर ये ऑप्शन आ रहा है, इसको आप क्लिक करें तो आपका जो डोमेन लिस्ट हुई है वो ऐसे आप लोगों को शो होगी। वसीलहा डॉट कॉम ये डोमेन नेम है इस फार सेल। अब कोई बंदा हमारा डोमेन नेम या आपका डोमेन नेम टाइप करेगा तो उसको इस तरह का पेज शो होगा। तो यहाँ पर लिखा होगा कि get this domain buy now, अगर वो इसी प्राइस पे राज़ी है तो वो बाय नाउ फ़ौरन बाय कर लेगा, वरना वो मेक एंड ऑफर पे क्लिक करेगा और यहाँ पर अपनी ऑफ़र दे देगा जो भी उसकी ऑफ़र है। उसके बाद जो है यहाँ पर ये डोमेन की जो है ना डिस्क्रिप्शन आ रही है, जिसको पढ़ने के बाद हो सकता है कि बायर कन्विंस हो जाए कि ये डोमेन ज़्यादा अच्छी डोमेन है, तो इसलिए आपने ये डिस्क्रिप्शन इसकी लाजमी लिखनी है। तो ये एक सिंपल सा प्रोसेस था जो हमने देख लिया कि dan.com के ऊपर हमने अकाउंट किस तरह बनाना है। dan.com के ऊपर डोमेन ऐड करने से पहले आप लोगों ने जाके नेमचीप या जिसके ऊपर भी आपका रजिस्ट्रार है उसे मैनेज में जाके अपने नेम सर्वर्स अपडेट कर लेने हैं और उसके बाद आपने यहाँ पर डोमेन अपनी ऐड कर लेनी है, उसकी बाय नाउ प्राइस ऐड कर देनी है और वो यहाँ पर जो है आफ्टरनिक के ऊपर भी लिस्ट हो जाएगी। और उसके बाद आफ्टरनिक के जितने भी एसोसिएट प्रोग्राम्स हैं या पार्टनरशिप प्लेटफॉर्म्स हैं जैसे गोडैडी है, नेमचीप है, इन सब के ऊपर एज ए प्रीमियम लिस्टिंग भी आपकी डोमेन शो होने लग पड़ेगी। तो डोमेन को लिस्ट करने का ये सिंपल प्रोसेस था और काफ़ी आप कह सकते हैं इफ़ेक्टिव प्रोसेस है अगर आप डैन के ऊपर अपनी डोमेन नेम लिस्ट कर देते हैं। अगर आपकी डोमेन नेम अच्छी है तो ऑफ कोर्स ये आपको लीड्स लेकर आएगी। तो यहाँ पर आप जब डोमेन के अंदर जाते हैं, यहाँ पर आप लोगों को शो हो रहा होता है स्टैट्स, ठीक है। आप स्टैट्स के अंदर जाएंगे तो ये आपको सारा दिखाएगा कि इस मंथ इस डोमेन की कितनी लीड्स आई हैं, मंथली व्यूज़ कितने हैं। अभी मैंने सात वाली टैब में ओपन किया था तो ये एक व्यू आ गया है।
लास्ट मंथ में कितने व्यू आए थे और किस डेट को ये ऐड हुई है। उसके बाद सेल्स एक्टिविटी में जाएंगे तो यहाँ पर भी आपको शो हो रहा होगा कि कितनी आपको ऑफर्स रिसीव हुई हैं, ईच एंड एवरीथिंग जो अभी तक इस पे ऑफर नहीं रिसीव हुई। बहुत ही सिंपल प्रोसेस है डैन के ऊपर लिस्ट करने का। तो आपकी जितने भी Domains हैं उन्हें सबसे पहले dan.com के ऊपर लिस्ट करें और उनके देखें कि इनबाउंड आपको कितनी जो है लीड्स आती हैं। उसके बाद आप उसकी आउटबाउंड मार्केटिंग की तरफ जाएं। बेसिकली क्या होता है कि अगर आपके पास कीवर्ड डोमेन है तो, तो आप आउटबाउंड मार्केटिंग कर सकते हैं उसकी, लेकिन अगर आपके पास ब्रांडेबल डोमेन नेम है तो वो आपको इनबाउंड जो लीड है उसी से ही सेल होनी है। तो उसके लिए प्रेफरेबल यही होता है कि आप इनको मार्केट प्लेसेस के ऊपर लिस्ट करें। तो ये हमारा इनबाउंड जो सेल है प्लेटफॉर्म dan.com, इसके ऊपर लिस्ट करने का प्रोसेस था। उसके बाद हमारे जो बाकी प्लेटफॉर्म्स अभी रह गए हैं उनके ऊपर Domains किस तरह लिस्ट करनी है वो एक सेपरेट हम उसकी प्लेलिस्ट बनाएंगे, क्योंकि डोमेनिंग कोर्स के अंदर इनबाउंड लीड लेने के लिए दैट्स मोर देन इनफ, ठीक है। और बाकी आप लोग खुद भी एक्सप्लोर करें। उसके बाद हमारा नेक्स्ट लेक्चर होगा वो होगा आउटबाउंड मार्केटिंग के ऊपर, और उसके बाद हमारा जो डोमेनिंग का कोर्स है वो ऑलमोस्ट कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद कुछ एक दो वीडियोस होंगी कि हमने अपना पोर्टफोलियो किस तरह मैनेज करना है, या इस तरह की कुछ एक दो एक्स्ट्रा वीडियोस हो सकती हैं, बट जो हमारा मेजर प्रोसेस होगा वो नेक्स्ट लेक्चर के अंदर इंशाल्लाह कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद आप लोग इस काबिल हो जाएंगे कि आप लोग एक डोमेन नेम बाय करें, उसको यहाँ पर लिस्ट करें, Inbound Sales लें और उसके बाद आउटबाउंड मार्केटिंग करके अपना डोमेन नेम जो है अच्छी प्राइस के अंदर सेल कर लें। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही था, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक अपना ख्याल रखें, अल्लाह हाफिज़।